Hello friends, Assalamualaikum। आज मैं कॉलर का बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ आपके लिए। आगे की तरफ हमारा नेक भी होगा और कॉलर भी होगा। तो सबसे पहले देखिए, एक इंची की दूरी पर मैंने निशान लगाया। उसके बाद से साढ़े पाँच इंच का लेंथ ले रहे हैं हम लोग गला की लंबाई के लिए, और इसका चौड़ाई हम दो इंची रखने वाले हैं। तो दो इंची में हम निशान लगा लेते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद से इसको फिर डेढ़ इंची पे निशान लगाना, यहाँ तक हमारी कॉलर बैठेगी। या फिर इसको राउंड शेप दे दें इस तरीके से। अब इसको वहाँ से लेकर फिर जहाँ तक हमने साढ़े पाँच इंच का निशान लगाया वहाँ तक राउंड शेप इसी तरीके से मैंने दे दिया, जैसे कि आप देख सकते हो। और इसको अच्छे से कट कर लें। तो इसको हमने कट कर लिया फ्रेंड्स। अब इसको सीधा करके देख लेते हैं कैसा लग रहा है। अब इसका हम लोग गला काट लेते हैं जो मतलब बैठाने वाले हैं पीछे साइड। वहाँ पे देखिए एक इंची का दूरी पे निशान लगाना, और जैसे कि आगे मैंने दो इंची का रखा वैसे पीछे के साइड पे भी दो इंची का हम निशान लगा लेते हैं। फिर ऐसे राउंड शेप दे देना है और इसको कट कर लेना है। ये पीछे के पीछे का पल्ला है हमारा फ्रेंड्स, इस ये हमारा कट चुका है। अब आगे का गला हम बैठाने के लिए कपड़ा जो एक्स्ट्रा काटते हैं वो कोई भी कपड़ा आप ले लें। उसके बाद से इसको बैठा लें अच्छे से। सूट आपका जो भी कपड़ा है उसको ऐसे अच्छे से बैठा के उसके बराबर से कटिंग कर ले फ्रेंड्स। देखिए यहाँ तक हमने कट कर लिया है। अब इसको एक एक इंच की दूरी पे छोड़ के और फिर इसको कट कर ले। ऐसे ही समझ में नहीं आता तो आप निशान लगा के काट सकते हैं। और फिर देखिए मैंने उसको साइड साइड से जैसे छाटा वैसे आपने भी करना है फ्रेंड्स। और आपको दो डोरी रेडी कर लेनी है पहले से। यहाँ पे हम डोरी भी देने वाले हैं। तो देखिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे सूट के ऊपर कपड़ा मैंने रखा और इसके बीच में देखिए हल्का सा मैंने सिला हुआ है, थोड़ा सा बस हाफ इंची का दूरी के बाद से डोरी को इसके अंदर डाल देना है। देखिए बीच में मैंने लगाया और फिर इसको अच्छे से सिल लें। साइड साइड में हाफ इंची का मार्जिन लेते हुए इसमें सिलाई लगा लें फ्रेंड्स। देखिए यहाँ तक हमने सिलाई लगा ली और बस जैसे मैंने उस साइड पे घुसाया वैसे यहाँ भी डोरी लगा के और इसको कट कर लें। और देखिए जहाँ पे हमारा राउंड शेप घुमा है वहाँ पे हल्का हल्का कट लगाना है, ये मैं हमेशा आपको बताती हूँ। और I think आपको भी पता होगा कि राउंड शेप या वी शेप कहीं पे भी रहेगा तो उसको कट कर लेना ज़रूरी होता है। देखिए जो मैंने गला का कपड़ा बैठाया फ्रेंड्स उसको मैं हल्का हल्का फोल्ड करके इसको सिल रही हूँ।
जब हम तुरपाई लगाएंगे इसमें तो ये बैठ जाएगा पीछे की साइड। तो इसको अच्छे से फोल्ड करते हुए जाएं और इसमें सिलाई लगा लें। ये भी हमारा हो चुका है फ्रेंड्स। अब इसको सीधा कर लें। देखिए इस तरीके से पीछे की साइड घूम करके और फिर इसके ऊपर दाब सिलाई लगा लेनी है गले में। तो हमारा ये गला रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद से हम इसमें कॉलर अटैच करेंगे। कॉलर हम बिना पेस्टिंग के आज बनाने वाले हैं फ्रेंड्स, क्योंकि पेस्टिंग वाला तो मैंने बताया एक और वीडियो में, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। देखिए मैंने दाब सिलाई लगा ली है इसमें। ये हमारा गला रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। अब इसके ऊपर देखिए पीछे वाला पल्ला अटैच कर लें फ्रेंड्स, एक एक इंच के दूरी लेते हुए या हाफ इंच, आपको जैसा आप जैसा मार्जिन रखेंगे उस हिसाब से सिलाई लगा लें इसको। अब दूसरे साइड को भी इसी तरीके से सिल लेना है फ्रेंड्स। देखिए अटैच होने के बाद इस तरीके से माप ले फोल्ड करके। ये हमारा सात इंची हो रहा है फ्रेंड्स। तो इसी हिसाब से हम कॉलर कट कटिंग करेंगे। तो एक कपड़ा लिया है मैंने, इसको डबल फोल्ड मैंने इस तरीके से कर लिया है। और फिर इसको एक और बार फोल्ड करना है फ्रेंड्स। इस कॉलर की कटिंग में किस आ, थोड़ा अलग तरीके से करने वाली हूँ। तो इसका लंबाई और चौड़ाई सात सात इंच है। फोल्ड करने के बाद और देखिए ढाई इंच की दूरी पे निशान लगाया मैंने, उसके बाद से पाँच इंच की दूरी पे, और फिर इसके चौड़ाई चार इंची पे मैंने निशान लगा लिया फ्रेंड्स। और देखिए गला का शेप हम लोग देते हैं उस तरीके से मैंने दिया है। उसके बाद से फिर दो दो इंच का दूरी पर इसको निशान लगा लेना है और इसको हल्का हल्का शेप दे दें और फिर इसको कट करना है फ्रेंड्स। ये हम बनाने के बाद कॉलर की मतलब नाप के हिसाब से हम बनाएंगे। पहले इसको कट करके यहाँ से निकाल लें। देखिए ये हमारा हो गया। अब इसको हल्का सा राउंड शेप दे देते हैं और फिर इसको कट कर लेते हैं। इसको खोल के मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स। देखिए ऐसे गला हमारा बनेगा कॉलर। तो ये मैंने ज़्यादा लंबा काटा था और इसको अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। देखिए मैंने पहले सूट को इसके साथ नापा, उसके बाद से फिर इसको कट करना है। देखिए अब क्या करना है फ्रेंड्स, एक पल्ले को ले लेते हैं और फिर इसको इस तरीके से सिलाई लगा लेते हैं हल्का हल्का फोल्ड करके।
एक ही साइड को सिलाई लगा लेनी है और एक साइड ऐसे ही रहेगा नॉर्मल। देखिए हमने यहाँ तक मोड़ के फिर सिलाई लगा ली। मैं दूसरे कलर का धागा यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, ताकि आपको समझ में आए कि मैंने सिलाई किधर किधर लगाई। अब इसको क्या करना है, जो हमने सिलाई लगाई फ्रेंड्स उसके बाद से वो जो नॉर्मल कपड़ा है उसके ऊपर रख के और बराबर से सिलाई लगा लेनी है। हम एक पैर का मार्जिन लेते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे फ्रेंड्स। देखिए इसको अच्छे से घुमा ले। देखिए एक तरफ हमारा बढ़ रहा है कपड़ा, तो उसको निकाल के और फिर इसको बराबर से कपड़े को सिलना है। हल्का इधर उधर होता है तो वो बाद में आप छाट सकते हो। तो देखिए मैम हमारी ये स्टिचिंग हो चुकी है और इसको हल्का हल्का कट कर लें जहाँ पे हमारा राउंड शेप है, और फिर इसको फोल्ड करके देखिए ये हमारी सीधी साइड है, इसको मोड़ना है इस तरीके से। देखिए मैंने मोड़ लिया है फ्रेंड्स, और यहाँ पे कट करते हैं हम बीच में, और फिर सूट का जो कपड़ा है उसको भी इसी तरीके से बीच में कट करना है। देखिए यहाँ पे हमने कट कर लिया, यह हमारा निशान हो गया फ्रेंड्स। इन दोनों को अटैच करते वक्त हम बीच से ही शुरू करेंगे। तो देखिए पीछे की साइड से हम इस कॉलर को अटैच करेंगे। सूट को उल्टा रख लें और फिर इस ये दोनों जो हमारा कट लगाया हमने बीच में, उन दोनों को मिला के और फिर इसको ऐसे सिलाई करें, और फिर एक पैर का मार्जिन लेते हुए इसको सूट के साथ अच्छे से अटैच कर लें फ्रेंड्स। वैसे तो माप के मैंने काटा है, फिर भी अगर कम ज़्यादा होता है तो आप फिर एडजस्ट कर सकते हो इसको। देखिए अच्छे से इसको एडजस्ट करते हुए मैं इसमें सिलाई लगा ली फ्रेंड्स। अब दूसरी साइड हमारी सिलाई लगेगी। देखिए हमने बीच से फिर से स्टार्ट किया और फिर सिलना स्टार्ट कर देते हैं। कॉलर के साथ अटैच कर लेते हैं फ्रेंड्स सूट को। देखिए हमारे यहाँ तक सिलाई हो चुका है फ्रेंड्स। अब क्या करना, देखिए कॉलर हमारा कैसे होगा। अब उसको उठा के ऊपर की साइड मतलब सीधी साइड पे बैठाएंगे। तो आपको I hope समझ में आया होगा। अच्छे से इसको बैठा के सिलाई लगा ले फ्रेंड्स। इसको ठीक करते हुए सिलाई लगाएं ताकि कप, कपड़ा इधर उधर ना हो जाए। देखिए यहाँ लास्ट में आपको प्रॉब्लम आ सकती है, तो देखिए यहाँ पे अच्छे से सिलाई लगाते हुए आए फ्रेंड्स और सुई घुमा के इसको छोड़ दें, उसके बाद से घुमाना है। देखिए सुई मैंने घुमा लिया, उसके बाद से इसको अच्छे से खींच के कॉलर को सही कर ले, उसके बाद से इसमें सिलाई लगाएं।
देखिए हमारा कॉलर अच्छे से बन जाएगा उसके बाद से। फिर इसमें साइड साइड पे सिलाई लगाए फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मैं आपके लिए ऐसे प्यारे और यूज़फुल वीडियोस लाती रहती हूँ और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें ताकि आपसे मेरी कोई भी प्यारी वीडियो मिस ना हो।
इसको ठीक करते हुए जाएं और फिर इसमें सिलाई लगाते हुए जाएं साइड साइड में। जिस जैसे मैंने उधर घुमाया सुई घुमा के, वैसे यहाँ पे भी सुई घुमा के अच्छे से घुमाना है। देखिए इसको अच्छे से अंदर कर ले, फिर इसको सिलाई लगा के सुई देखिए मैंने घुमा के छोड़ा और फिर घुमाया और फिर इसको अच्छे से ठीक करके कपड़े को, जो सिलाई वाला कपड़ा है उसको अंदर करके इसके ऊपर में ये कपड़ा रख के फिर इसमें सिलाई लगा लेनी है। देखिए हमारा हो चुका है फ्रेंड्स, हमारा कॉलर बन
बन चुका है और हमारा सूट रेडी हो चुका है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो।